नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे शो में जिसका नाम है सियासी ड्रामा और मैं हूं आपके साथ ज्योति। ममता के गढ़ में बीजेपी को संजीवनी देने खुद जमीन पर उतरेंगे pmmodi. पश्चिम बंगाल में भाजपा की रथ यात्राएं कानूनी पेंच में फंसने के बाद पार्टी ने भाजपा कार्यकर्ताओं में जोश भरने की जिम्मेदारी मोदी के हाथों में दे दी है। जी हां, पश्चिम बंगाल में pmmodi अब खुद बड़े अभियानों की कमान संभालने जा रहे हैं। भाजपा नेताओं ने जनवरी और फरवरी में pmmodi की कई रैलियों को पश्चिम बंगाल में आयोजित करने का निर्णय लिया है और इसके लिए पार्टी ने अपनी तैयारियां भी शुरू कर दी है। वैसे भी मोदी की ताकत से पक्ष विपक्ष दोनों ही वाकिफ है। अगर राज्य में भाजपा की रथ यात्रा नहीं भी होती है तो इसकी भरपाई करने के लिए मोदी की रैलियां ही काफी हैं। लोकसभा चुनाव की दृष्टि से भाजपा की नजरें पश्चिम बंगाल पर टिकी हैं। अन्य हिंदी भाषा जो राज्यों की तरह भी भाजपा का ममता की गढ़ बंगाल पर पूरा जोर है। अगर बीते साल 2018 की बात करें तो 2018 में कांग्रेस और माकपा को पीछे छोड़ते हुए बीजेपी सत्तारूढ़ तृणमूल कांग्रेस को चुनौती देने के लिए मुख्य प्रतिद्वंदी के तौर पर सामने आई है। प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष दिलीप घोष ने तो दावा किया था कि लोकसभा चुनाव में बंगाल में हम अधिकतम सीटें जीतेंगे। उनका मानना है कि भाजपा राज्य में कम से कम 26 सीटें जीतेगी। हालांकि राज्य में पंचायत चुनावों के बाद से ही भाजपा आक्रामक मूड में है। आपको बता दें कि पंचायत चुनाव के दौरान भगवा पार्टी को 7000 से ज्यादा सीटों पर जीत मिली थी। इसी जीत से उत्साहित होकर भाजपा अध्यक्ष amit shah ने राज्य की 42 लोकसभा सीटों में कम से कम 22 सीटें जीतने का लक्ष्य तय किया है। भाजपा ने इसके बाद राज्य में rath yatra का आयोजन करना चाहा, पर rath yatra कानूनी पचड़े में पड़ गया है। वैसे भाजपा को अभी भी भरोसा है कि सुप्रीम कोर्ट भाजपा के पक्ष में ही फैसला सुनाएगी, पर rath yatra नहीं होने की वजह से भाजपा विपक्ष के सामने कमजोर नहीं दिखाना चाह रही है। साथ ही भाजपा कार्यकर्ताओं में जोश की जो कमी है वो बिल्कुल भी नहीं दिख रही है। इसीलिए आगे की बागडोर अब खुद मोदी ही संभालेंगे। हालांकि राज्य में ममता के हालात भी कोई खास अच्छे नहीं हैं। यहाँ भी महागठबंधन को लेकर संशय बना हुआ है। बहुत ज्यादा उम्मीद है कि राज्य में भाजपा टीएमसी के साथ-साथ कांग्रेस भी चुनावी मैदान में अकेले ही उतरेगी। केंद्र में ममता राहुल कितने ही करीब क्यों नहीं दिखे, पर राज्य में टीएमसी और कांग्रेस के बीच गहरी खाई है, जिसे भरना दोनों दलों के लिए आसान नहीं है।
ऐसे हालात में कांग्रेस ममता के खिलाफ भी जोरदार प्रचार करेगी, जिसका असर दूसरे राज्यों में भी देखने को मिलेगा। कुल मिलाकर बंगाल में भाजपा बड़ी ताकत बनने की राह पर है और इस राह में कुछ बाधाएं हैं और कुछ मुश्किलें भी हैं, जो मोदी की रैलियां इसका काम आसान कर देंगी और सारे काम और सभी विपक्षियों को उनका काम तमाम कर देंगी। तो देखते हैं कि आखिरकार जो ये रणनीति बनाई जा रही है, जो मोदी को वहां की कमान सौंपी जा रही है, जो एक बड़ा निर्णय लिया जा रहा है, इसका परिणाम क्या होगा और पक्ष विपक्ष जो होंगे एक दूसरे के साथ कितनी मजबूती के साथ सामने आते हैं। हम जल्दी लौटेंगे राजनीति से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के साथ। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसके साथ साथ Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें। धन्यवाद।